Hello my dear students, I am Karamjeet Singh. I welcome you all on my YouTube channel The Quest of Karamjeet Institute. The Quest of Karamjeet Institute channel के ऊपर आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स से अपॉलोजी करना चाहता हूँ क्योंकि इन एक महीने से आपके पास कोई भी इवन की यूँ कह लो कि तीन से चार महीने हो गए हैं प्रॉपर से लेक्चर आपके पास नहीं आ रहे हैं। उसका रीज़न यही है कि आ, मुझे ऑफलाइन क्लासेस भी लगानी पड़ती हैं और मैं जाता भी हूँ मतलब उनके प्रोजेक्ट भी होते हैं जहाँ पर मैं एट प्रेजेंट काम कर रहा हूँ। तो इसलिए टाइम मुझे थोड़ा कम मिल पाता है तो फिर मुझे लगा कि अपने चैनल को भी थोड़ा रन करना चाहिए। तो मैंने शुरुआत की है आज से फिर से, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अपने चैनल के ऊपर भी हम आपको जो जिस तरह से आप वेट कर रहे हैं तो वो सारी चीज़ें आप तक भी पहुँचें। तो क्वेस्ट ऑफ करमजीत हमेशा से आपके लिए हाज़िर है, लेकिन कुछ कई बार सर्कमस्टांसेस ऐसे हो जाते हैं जिसकी वजह से वो लेक्चर आप तक नहीं पहुंच पाते हैं। तो अब आप ये नया लोगो भी देख रहे हैं, मतलब नया सर इसका एक इंटरफेस भी देख रहे हैं। एक्चुअल में क्या हुआ कि कुछ दिन पहले मेरा फ़ोन हो गया था फॉर्मेट, तो उसमें जितने भी मैंने बना रखे थे लोगोज़ वगैरह बना रखे थे वो तो सब डिलीट हो गए। तो नया इंटरफेस आपके सामने है। ओके, तो अब से आपके पास जितना जल्दी हो सके जितने लेक्चर्स मैं कोशिश करूँगा कि मैं आप तक पहुँचाता रहूँ। तो पंजाब गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी होगा या स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम्स के क्वेश्चन होंगे वो सारे आप तक पहुँचेंगे। ठीक है, कोशिश करूँगा कि एग्ज़ाम का रिव्यू भी करूँगा, कोई एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आए थे वो भी बताऊँगा। तो इस तरह से आ, मतलब एग्ज़ाम से रिलेटेड आपके पास क्वेश्चंस ज़रूर आएंगे। ठीक है, तो जून में आ, हमारा ये चैनल की इस चैनल की शुरुआत हुई थी। एक साल ऑलमोस्ट हो गया है और बड़े मज़े की बात तो ये थी कि साल भी हो गया और मुझे पता भी नहीं चला कि हमारे इस चैनल को एक साल हो गया। तो मुझे बाद में पता चला जब ऑलमोस्ट काफ़ी दिन ऊपर होंगे। तो आप देख लीजिए डेढ़ महीना हो गया ऊपर, ठीक है ना। तो ये डेढ़ महीना ऊपर हो गया और मुझे पता ही नहीं है, लगभग दो महीने हो गए, मुझे पता ही नहीं है कि मेरे चैनल के मेरे चैनल की सालगिरह भी चलेगी। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम मैं इस चीज़ का ध्यान रखूँगा। ठीक है, तो चलिए फिर अब हम सेशन की शुरुआत करते हैं, देखते हैं आज क्या लर्न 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 करने के लिए हम आए हैं। So this is spelling mistake. तो आज हम spelling mistake का लेक्चर लेंगे, देखेंगे spelling के rules पहले देखेंगे, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट सेशन आपके पास रेगुलर आएंगे जो spelling mistakes के, जो सबसे पहले मैं कोशिश करूँगा एक या दो लेक्चर में प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है, तो वो क्वेश्चन करेंगे। फिर उसके बाद अपकमिंग कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, किस तरह से क्या क्या उसका टेक्निक रहेगी, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये है लोगो, ये है मेरे चैनल का इंटरफेस, देख लीजिए, जिसमें मैंने स्पेशल मेंशन किया है फॉर्च्यून फेवर्स द ब्रेव। तो किस्मत भी हिम्मत वालों का ही साथ देती है, तो आप सभी हिम्मत वाले हैं और देखते हैं ये जो लैंग्वेज है जिसमें आपको दिक्कत आती है वो सारी दिक्कत हम दूर करते हैं। ठीक है, वर्ड है तो उस वर्ड को जब हम चेंज करते हैं किसी भी तरीके से, तो कौन सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें हमें ध्यान रखना है, ठीक है। तो spelling mistake के कुछ rules हैं, उन्हीं को हम देखेंगे, ठीक है। तो spelling के बेसिकली गवर्नमेंट एग्ज़ाम में इस तरह के क्वेश्चन कई बार पूछ लिए जाते हैं, तो इसके बारे में हम अब डिस्कस करेंगे। पहला रूल देखते हैं, One syllable words ending in single and single consonant double the consonant before a suffix beginning word with a vowel. देखिए इसका मतलब क्या है, वो ये कहता है कि अगर किसी वर्ड के एक सिलेबल में, हम अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं, ठीक है, अगर किसी वर्ड के सिलेबल में एक वर्ड हो, मतलब एक सिलेबल हो, ये वाला सिलेबल होता है, ठीक है, जैसे वॉवल होते हैं ना, उसको हम सिलेबल स्ट्रेस भी बोलते हैं, इसी से ही हमारी वर्ड की प्रोनाउंसिएशन डिसाइड होती है। एंडिंग इन सिंगल मतलब ending in single and single consonant मतलब सिंगल कॉन्सोनेंट, मतलब मान लीजिए हमने बैग लिखा, वो ये कहता है ending with vowel and ending with consonant, तो double the consonant before the suffix beginning with the vowel, मतलब उसको चेंज करते टाइम हमें double the vowel, double the consonant, double the consonant before a suffix beginning with vowel, ठीक है। तो हमें ऐसे करना है, जैसे अब बैग है, बैग है, not bag, bag है, तो इसको हमें सेकंड वर्ब के सेकंड फॉर्म में हमें चेंज करना है, तो हम ऐसे लिखेंगे बैग्ड, गॉट it, तो इस तरह से लिखेंगे। तो वो कहता है, इसको देखिए, double the consonant before a suffix beginning with the vowel, beginning with the vowel, okay, इस तरह से, बिगिनिंग विद द वॉवल, इस तरह से, sorry, suffix beginning with the vowel, मतलब इस तरह से जो वर्ड ये वाला होगा उसी तरह से उसका बिगिनिंग तो ये होगा, लेकिन उसको डबल जी कर देंगे और ईडी में चेंज कर देंगे, ये तो हमें पता है। एक और देख लेते हैं, सैड को देख लेते हैं, रॉब को भी देख लेते हैं, इसको मैं रब करने लगा हूँ अभी। जैसे सैड है तो सैड क्या हो जाएगा, इसकी जगह पर हम अगर सुपरलेटिव करते हैं तो हो जाएगा सैडेस्ट, सैडेस्ट, ठीक है। रॉब है तो हम रॉब को क्या बोलेंगे, रॉबर, बिल्कुल ठीक है। तो इस तरह से, तो मतलब इस वाले पार्ट को आप आपने ध्यान रखना है। Words to two or more, two or three syllables ending in single vowel, ending in single vowel, single consonant, single consonant मतलब दो वॉवल की बात कर रहे हैं यहाँ पर। पहले वाले को देखो आई और ई है, परमिट में ई आई है, अकर में ओ यू है, कंट्रोल में डबल ओ है, मतलब है तो दो वॉवल यूज हुए ना यहाँ पे, दो सिलेबल यूज हुए ना। तो single consonant double the final consonant if the first is stress.
देखिए क्या होता है, इसका मतलब क्या है, single consonant double the final consonant. तो सिंगल कॉन्सोनेंट में इसको ये कह रहा है कि जो ये वाला लास्ट वाला कॉन्सोनेंट है इसको हमें डबल करना है और the the first syllable is stress. तो इसका जैसे हम बिगनिंग, बिगनिंग तो बिगिनिंग तो फर्स्ट वाला जो सिलेबल होगा वो हम स्ट्रेस करेंगे। जैसे बिगिन का हम कैसे लिखेंगे, G I N I N G, तो बिगनिंग, बिगिनिंग, ठीक है, तो इसका स्ट्रेस यहाँ पर आता है। ऐसे परमिटिंग, परमिटिंग, ठीक है, परमिटिंग, तो इसका स्ट्रेस यहाँ पे आता है। अक्कर्ड, अक्कर्ड का हो जाएगा O double C U R E D, occurred, तो अक्कर्ड, कर्ड में हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल का क्या हो जाएगा, कंट्रोल्ड, ओल्ड, है ना, कंट्रोल्ड, इस तरह से लिख लो, कंट्रोल्ड, ओके। तो इस तरह से इसका चेंज हो जाएगा। चलिए, लेकिन सम एक्सेप्शंस भी हैं। सम एक्सेप्शंस में हम कैसे कहते हैं, इसको देखिए, बेनिफिटेड, बेनिफिटेड हम बोलते हैं, इसमें कोई सिलेबल स्ट्रेस नहीं है। वर्शिप्ड, सभी को हमने अच्छे से बोला है, वर्शिप्ड, ठीक है। किडनैप्ड, हैंडीकैप्ड, बोलने से क्या है, ठीक है, मतलब इसमें कोई स्ट्रेस नहीं दे रहे हम, डायरेक्टली बोल रहे हैं, बेनिफिटेड, वर्शिप्ड, किडनैप्ड, हैंडीकैप्ड। तो कुछ एक्सेप्शंस हैं जिनको हम फॉलो कर सकते हैं। In British English, the consonant L is doubled even if the stress doesn't fall on the last syllable. वो कहता है कि ब्रिटिश इंग्लिश में जो लास्ट वाला कॉन्सोनेंट एल से ख़त्म हो तो उसको हम डबल कर देते हैं, ठीक है। जैसे, अ, जैसे हम कहते हैं क्वार्ल्ड है, तो क्वार्ल्ड, ये क्वार्ल ए होगा यहाँ पे, ठीक है। क्वार्ल्ड को हम जब इसको प्लूरल करते हैं तो एल ई डी ऐड कर देते हैं। ऐसे ही सिग्नलिंग, सिग्नल्ड भी कह सकते हैं, सिग्नलिंग भी कह सकते हैं। ऐसे ही ट्रैवलिंग, ठीक है, या ट्रैवलर, मतलब इनके जो सेंटेंसेस का जो तरीका होता है, मतलब, अ, सेंटेंसेस का कह रहा हूँ, सॉरी, वर्ड का जो तरीका होता है वो इसके अकॉर्डिंग चेंज होता है। तो ब्रिटिश इंग्लिश में ये चीज़ें होती हैं। देखिए आपको ये डिफरेंस का पता होना चाहिए अमेरिकन और ब्रिटिश, ठीक है, तभी आप कर सकते हैं। चलिए, if the word to which is suffix, if the word to which is suffix full is added ends double L, the second L is dropped. तो कहता है कि अगर डबल एल आ जाए तो उसको चेंज करते टाइम हम एक एल को रिमूव कर देंगे, फिर उसको कैसे लिखेंगे, जैसे अब ये स्किलफुल है तो स्किलफुल का स्किल, स्किल है तो स्किलफुल हो जाएगा ऐसे, विल है तो विल, विल है तो विलफुल, सिंगल एल आएगा यहाँ पे। मतलब ये चीज़ें ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। तो जैसे स्किल है और विल है, तो जब हम इसको ऐसे चेंज करेंगे तो विलफुल हो जाएगा, स्किलफुल हो जाएगा। एग्जामिनर आपको क्या कहता है, इस तरह से लिख देता है स्किलफुल, जो कि गलत हो जाता है क्योंकि डबल एल में से एक एल हम करेंगे, ठीक है। चलिए next, words ending in silent E drop the E before a suffix beginning with the vowel. तो मतलब वो ये कहता है अगर इस तरह के कोई वर्ड आ जाएँ, उसके लास्ट में जो ई होता है वॉवल, तो हम उसे ड्रॉप कर देंगे। जैसे हम लाइव कहते हैं, लाइव का, अ, लिविंग हम कह देते हैं, ठीक है। ऐसे मूविंग हम कह देते हैं, होपिंग कह देते हैं, ऐसे ही ड्राइविंग हम कह देते हैं। लेकिन इसका जो ई होता है, इसका ई हम रिमूव कर देते हैं, मतलब हमें ज़रूरत नहीं है इसको यूज़ करने की। ओके, चलिए, जैसे अब ट्रू है, अ, अब इसको देख लेते हैं, ये थोड़े से एक्सेप्शंस हैं, नॉट, अ, ये एक्सेप्शंस हैं। अब देखिए कैसे वहाँ पर हमने, अ, जैसे लिविंग लिखा, होप किया, लेकिन ट्रूली में हम चेंज नहीं करते। ट्रूली में हम ट्रूली को ट्रूली ऐसे लिखते हैं। कई बार एग्जामिनर ऐसे ट्रूली लिख देता है, ये मुझसे भी गलती हुई थी कई बार, तो ये गलत है, ठीक है, ये सही है। ऐसे ड्यूली, अ, ड्यूली का ड्यूली में चेंज होगा, ड्यूली में ऐसे हो जाएगा, इसमें हमें नहीं करेंगे। होली में, होली में चेंज हो जाएगा, होली में हम ऐसे कहेंगे, ठीक है। नाइन में, नाइन का, अ, हम टी एच यूज़ करते हैं तो इस तरह से लिख देते हैं नाइन्थ। ओ का क्या होगा, ऑफुल, इसमें हम चेंज कर देते हैं। तो कुछ वर्ड हैं जिसके साथ रखते हैं, अ, इसके साथ नहीं रखते हैं, इसके साथ रखते हैं, जैसे ये वाला एज इट इज़ रहेगा और, अ, बाकी सब तो चेंज हो जाएँगे, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप। तो ये सम एक्सेप्शंस हैं, ये एक्सेप्शंस के अकॉर्डिंग काम करते हैं। इनको याद करने का कोई यूँ नहीं है कि बेसिक, अ, कुछ चीज़ें कर लो, मतलब है तो ठीक है। रेन एंड मार्टिन की बुक ये कहती है कि इस तरह से आपको समझना चाहिए, ठीक है। तो मुझे लगता है कि रेन एंड मार्टिन की बुक जो है वो सबसे बेस्ट है आपको for to learn the proper grammar. Notice the special case of words ending with C E, G E, which keep the E when adding able और O I S. मतलब कहता है किसी वर्ड के लास्ट में सी ई हो या जी ई हो तो बस, अ, ई रखते हैं और उसके बाद एबल यूज कर देते हैं या आई ओ एस कहते हैं। जैसे अब नोटिस है, अ, यस, जैसे हम कहते हैं नोटिस है तो नोटिस को नोटिसेबल हमें करना है, तो अब ये अगर, अगर हमें नोटिस को एडवर्ब बनाना है तो हम ऐसे लिखेंगे नोटिसेबल। ध्यान रखिएगा एबल जैसा वर्ड क्या होता है, एडवर्ब हो जाता है। ऐसे ही चेंज, चेंजेबल, ऐसे ही पीस, पीसेबल, मतलब चेंज नहीं करते हम इसको। करेज, करेजेबल, ओके, इस तरह से। चलिए, words ending in double E do not drop E before a suffix. तो अब ऐसे डबल ई वाले वर्ड आ जाएँ तो उनको हम कैसे चेंज करते हैं, तो देखिए कैसे, सी का एज इट इज रहता है तो मतलब डबल ई आ जाए हम चेंज नहीं करते, लेकिन यहाँ पर भी चेंज नहीं करते, मतलब ई के किसी केस में ई के किसी भी केस में हम चेंज नहीं करते। तो सी है तो हम क्या बोलेंगे, सीइंग, ये हम लिखते भी हैं। अग्री है तो हम क्या लिखते हैं, अग्रीइंग, ये भी हम बिल्कुल सही लिखते हैं। तो मतलब इस, तो इनमें कोई चेंजेस नहीं है। जैसे सीइंग का, सी का सीइंग हो जाएगा, अग्री का अग्रीइंग हो जाएगा, ठीक है। Words ending in I E, change the I E into Y, to Y when I N G is added. जैसे इसमें देखिए, uh, हम इसको कैसे चेंज करेंगे, जैसे डाई है तो इसमें हम वाई ऐड करेंगे। जैसे डाई है तो आई ई को हम रिमूव कर देंगे और वाई के साथ हम I N G कर देंगे, मतलब आई ई जो होगा वो चेंज हो जाएगा, आगे चल के इसको यूज़ नहीं करेंगे। तो कॉन्सोनेंट के साथ, कॉन्सोनेंट के साथ हम एक वाई लेटर को यूज़ करेंगे और साथ में हम I N G use करेंगे। जैसे डाई है डाइंग, टाई है टाइंग, ओके, ऐसे ही लाई है लाइंग, मतलब आई ई की केस में चेंज होगा, ठीक है। चलिए, a final, a final Y following in consonant change into I in the suffix I N G. वही सेम चीज, जैसे हैप्पी है वो कहता है कि Y following consonant, following consonant changes to I a suffix except I N G. जैसे हैप्पी है तो इसको देखिए वो कहता है हैप्पी है तो हम I add करेंगे, इसको हम ऐसे लिखेंगे हैप्पी ली, मतलब एल वाई से पहले हम बिफोर I हम यूज करेंगे तो वाई को हम रिमूव कर देंगे वहां से, ठीक है। जैसे ब्यूटी है तो हम क्या कहेंगे ब्यूटीफाई, अब फाई, ठीक है, और उससे पहले I, carry carrying, Y N G, Y N G हो जाएगा कैरिंग, ठीक है। मैरी कैरिंग भी हो जाएगा, ऐसे कैरिड भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे कैरिड भी कह सकते हैं, मतलब आई का यूज़ कर देंगे और ई डी यूज़ कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, या कैरिंग भी कह सकते हैं। इसके अलावा मैरिज का, मैरे मैरी का मैरिज, आई के बाद ए जी ई, कोई दिक्कत नहीं है, मतलब मतलब तीन वर्ड हम यूज़ कर देंगे, ठीक है, I N G के अलावा भी। मैरिजिंग, मैरिजिंग भी कह सकते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है। ऑलराइट, तो जैसे कैरी है तो कैरी को हम कैसे चेंज करेंगे, देखिए कैरिंग, अब ये कुछ एक्सेप्शंस हैं, ठीक है। मैरी है, मैरिंग है, ठीक है। पे है, प्रे है तो प्रेइंग हम बोलते हैं, पे है तो हम पेइंग बोलते हैं, से है तो हम सेइंग बोलते हैं, डे है तो हम डे का कैसे बोलेंगे, डे का हम डेली बोलेंगे, ध्यान रखिएगा, डे का हम डेली बोलेंगे, ओके। ऐसे ही गे है तो गेली बोलेंगे, ये थोड़े से एक्सेप्शंस हैं, इनका आप ध्यान रखना, ठीक है। ऐसे ही ले है तो हम बोलेंगे लेड, ओके। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, when I E E I is pronounced like E, जैसे jeep, I comes before E except after C, जैसे बिलीव है तो बिलीव है, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, डबल ई वाला होता है, तो इसकी जगह पर हम क्या करेंगे बताइए, क्या कर सकते हैं जी। वो ये कहता है कि when I ई जैसे वर्ड आए प्रोनाउंस लाइक ई, जब हम इनको डबल ई से प्रोनाउंस करते हैं तो आई कम्स बिफोर ई, तो इसका मतलब वो ये कहता है जो आई होता है वो ई से पहले होता है और इनकी जो प्रोनाउंसिएशन होती है वो डबल ई वाली होती है, ठीक है। देखिए नॉर्मली I और ई को अगर हम प्रोनाउंस करके देखें, आई का मतलब तो आई इस तरह से हिंदी में लिखते हैं और ई का मतलब हो गया ई इस तरह से लिखते हैं। तो इसका मतलब ये कह रहा है कि जब ऐसे वर्ड्स प्रोनाउंस ऐसे करें तो हम क्या कहते हैं उसके आ, मतलब वो कहता है सी के सी के बाद हम आई ई जैसे वर्ड का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए बिलीव है तो बिलीव का मतलब ठीक है यहाँ पर सी नहीं है, लेकिन बिलीव का यहाँ पर एल और है तो कॉन्सोनेंट ही ना। चलो फर्स्ट वाले को एक बार छोड़ दो, सेकंड वाले को देखो, रिसीव, तो यहाँ पर जो रिसीव है वो गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर होगा रिसीव का आई होगा यहाँ पर, ठीक है, आई। तो ये spelling mistake, अब यही spelling mistake आपके एग्जाम में आते हैं। एक मिनट ठहरो, मैं दोबारा करके दिखाता हूँ आपको, या पॉज कर लेना, ठीक है, समझ में आ जाएगा आपको, कोई दिक्कत नहीं है।
ये spelling गलत है, रिसीव के spelling ये होते हैं। वो यही तो कह रहा है कि सी से पहले आई ई हो, ऐसे रिलीव हो तो भी ठीक है। जब भी कभी हम ई, अब इनका साउंड का क्या आ रहा है, डबल ई वाला ही तो साउंड आ रहा है, relieve, believe, achieve, grieve, field, है ना। तो सबके साथ अब यहाँ पर ग्रीव के spelling गलत है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जी आर आई ई वी होना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही अचीव, ऐसे रिसीव के गलत हैं, तो यही गड़बड़ हो जाती है। तो यही तो spelling के रूल हैं, यही आपको spelling के रूल का ध्यान रखना है। एक और एग्जांपल है, जैसे देखो सीज, ये देखो वियर्ड, अब ये क्या है, ये सम एक्सेप्शंस हैं। इनको क्या है, इनका भी अब आई ई से रिलेटेड है, लेकिन इनका क्या प्रोनाउंसिएशन है, ई वाला। इनका क्या था, आई और ई से है, और इसका क्या है, ई और आई से, लेकिन प्रोनाउंसिएशन वही है। अब सीज के साथ हमारा spelling mistake ये रहेगा, वियर्ड के साथ ऐसे रहेगा, सरफीट के साथ ऐसे रहेगा, काउंटरफीट के साथ ऐसे रहेगा, प्लेबियन के साथ ऐसे रहेगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा ये एक्सेप्शंस हैं, और मतलब ये आई ई वाले हैं वर्ड, और वो कौन से हैं, नहीं सॉरी ई आई वाले वर्ड हैं ये वाले, और ये वाले कौन से हैं, आई ई वाले, लेकिन दोनों की प्रोनाउंसिएशन डबल ई वाली है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये वाली। तो ये थे आपके spelling के mistakes के कुछ rules. आगे आने वाले जो सेशन होंगे उनमें मैं आपको spelling mistake की एक्सरसाइज लेके आऊँगा और आपको, अ, कोशिश करूँगा कि मैक्सिमम चीज़ें आपको करवाऊँ ताकि आपको पंजाब गवर्नमेंट से रिलेटेड काफ़ी हद तक आपको हेल्प मिले। तो चलिए फिर इन्हीं शब्दों के साथ अब हम इस सेशन का एंड करते हैं। Thank you for watching this video. बस अब, अब एक काम करना है आपने, आपको यूट्यूब के ऊपर hashtag the quest of Karamjeet find कर लेना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। ये मेरा यूट्यूब चैनल है जो कि मैंने लास्ट ईयर अगस्त को बनाया था, मैंने इसलिए ही, अ, थोड़ा सा हाईलाइट किया है ताकि मुझे याद रहे, ठीक है। तो मुझे याद नहीं रहा था, तो, तो कोई बात नहीं, चलो। Thank you for watching this video. Stay happy, stay safe. जय हिंद, जय भारत एंड जय किसान। Stay tuned.